Hello my dear students, आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा elevation of boiling point of solvent in a solution. इसका मतलब सॉल्वेंट का Boiling Point सॉल्यूशन में जाने के बाद किस तरह इंक्रीज हो जाता है, किस तरह वो बढ़ जाता है, उसके बारे में हम डिटेल में आपको समझाते हैं। देखिए यहाँ पर तीन कंटेनर है। पहले वाले कंटेनर में वोलेटाइल लिक्विड है, दूसरे वाले कंटेनर में नॉन वोलेटाइल लिक्विड है। अब ये ज़्यादा क्वांटिटी में है इसलिए सॉल्वेंट, और ये कम क्वांटिटी में है इसलिए सोल्यूट, क्योंकि आगे जाने के बाद ये सॉल्वेंट और सोल्यूट को मिक्स करके हम सॉल्यूशन बनाएंगे। तो सॉल्यूशन में ज़्यादा क्वांटिटी वाला सब्सटेंस सॉल्वेंट होता है, कम क्वांटिटी वाला सब्सटेंस सोल्यूट होता है। अब ये वोलेटाइल है इसलिए वोलेटाइल सॉल्वेंट, ये नॉन वोलेटाइल है इसलिए नॉन वोलेटाइल सोल्यूट। अब देखिए हम ये समझते कि वोलेटाइल लिक्विड का मतलब क्या होता है। देखिए ऐसा लिक्विड एक सर्टेन टेम्परेचर पे अपने लिक्विड स्टेट से गैसियस स्टेट में कन्वर्ट होता है, मतलब Evaporation होता है, उस लिक्विड को कहा जाता है वोलेटाइल लिक्विड। और नॉन वोलेटाइल लिक्विड का मतलब ऐसा लिक्विड एक सर्टेन टेम्परेचर पे अपने लिक्विड स्टेट से गैसियस स्टेट में कन्वर्ट नहीं होता है, मतलब Evaporation नहीं होता है, ऐसे लिक्विड को कहा जाता है नॉन वोलेटाइल लिक्विड। अभी हम आपको ये समझाते कि किस तरह ये वोलेटाइल लिक्विड Evaporation होता है वो दिखाते। देखिए ये वोलेटाइल लिक्विड है, तो वोलेटाइल लिक्विड के अंदर बहुत सारे लिक्विड मोलिक्यूल्स है। ये एक लिक्विड मोलिक्यूल, दूसरा लिक्विड, तीसरा लिक्विड, चौथा, ऐसे लिक्विड मोलिक्यूल्स है। हर लिक्विड मोलिक्यूल के बीच में बॉन्ड होता है। इस तरह इसके बीच में बॉन्ड रहेगा, इनके बीच में भी बॉन्ड रहेगा। ये जो बॉन्ड है ये बॉन्ड बहुत ही कमजोर होता है, मतलब वीक होता है, जिसके वजह से नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे ये बॉन्ड टूट जाता है। इसी तरह ये बॉन्ड भी टूटेगा, ये भी टूट जाएगा। जब ये बॉन्ड टूट जाता है तो ये लिक्विड मॉलिक्यूल आपस में एक दूसरे से फ्री हो जाते हैं। अब ये फ्री हो चुके तो थोड़ा और टेम्परेचर मिलते ही ये लिक्विड स्टेट से धीरे धीरे गैसियस स्टेट में कन्वर्ट हो जाएगा। मतलब यहाँ से लिक्विड गायब हो जाएगा और ये गैसेस में कन्वर्ट हो जाएगा। इधर से भी लिक्विड गायब हो जाएगा, गैसेस में कन्वर्ट हो गया। इसी तरह टॉप सरफेस पे कुछ लिक्विड मॉलिक्यूल गायब होकर गैसेस में कन्वर्ट हो जाते, मतलब लिक्विड स्टेट से गैसेस स्टेट में चले गए। यहाँ पर भी देखिएगा लिक्विड स्टेट से गैसेस स्टेट में जा रहे, तो इस तरह लिक्विड मॉलिक्यूल गैसेस स्टेट में चले गए। अब देखिए जो भी लिक्विड मॉलिक्यूल यहाँ से गैस स्टेट में कन्वर्ट हो चुके हैं, इसी गैस स्टेट को कहा जाता है वेपर फेज या फिर वेपर स्टेट कह सकते हो। सो ये वेपर फेज हो गया।
अब ये वेपर फेज में वेपर मोलिक्यूल्स है, यानी कि गैसेस मोलिक्यूल है, और आपको पता है कि गैसेस मोलिक्यूल कभी एक जगह पे स्टेबल नहीं रहते, वो रैंडम मोशन करते। तो ये रैंडम मोशन करेंगे और ये वेपर मोलिक्यूल आपस में एक दूसरे से टकराएंगे और ये कंटेनर के वॉल से भी टकराएंगे। अब जितनी बार वो टकराएंगे यानी कि कोलिजन करेंगे तो प्रेशर क्रिएट होगा, और जो प्रेशर यहाँ क्रिएट होता है उसी को कहा जाता है वेपर प्रेशर। अब मान लीजिए यहाँ पर दस गैस मॉलिक्यूल्स है, तो दस गैस मॉलिक्यूल आपस में टकरा के यहाँ पर जो भी प्रेशर क्रिएट किया है वो प्रेशर हम मान लेते हैं वन ए टी एम। इसका मतलब यहाँ का प्रेशर हो गया वन ए टी एम। क्लियर हो गया। अब जब भी देखो ये जो लिक्विड है ये प्योर लिक्विड है, मतलब वोलेटाइल लिक्विड है, इसके अंदर कुछ भी मिक्सचर नहीं है। तो प्योर लिक्विड का वेपर प्रेशर को दिखाते वक्त ऊपर आप ऐसे जीरो से दिखाते हो, यानी कि ऐसे गोल स्ट्रक्चर से दिखाते हो, राइट। तो ये वेपर प्रेशर ऑफ लिक्विड का हो गया वन ए टी एम। अब हम बात करते हैं ये नॉन वोलेटाइल लिक्विड यानी कि नॉन वोलेटाइल सोल्यूट। देखिएगा यहाँ पर जो लिक्विड मॉलिक्यूल्स है, ये लिक्विड मॉलिक्यूल के बीच में जो बॉन्ड होता है ये बॉन्ड बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है, और स्ट्रांग होने के वजह से नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे ये बॉन्ड नहीं टूटता। जब बॉन्ड नहीं टूटता है तो ये लिक्विड मॉलिक्यूल आपस में एक दूसरे से फ्री नहीं होते, और फ्री नहीं होने के कारण ये लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में जाते ही नहीं है और वहां पर कोई भी वेपर प्रेशर नहीं बनता है। सो, इसका जो वेपर प्रेशर बनेगा, इसका वेपर प्रेशर क्या रहेगा, जीरो रहेगा। समझ में आ गया। अब ये वोलेटाइल लिक्विड और नॉन वोलेटाइल लिक्विड इन दोनों को मिक्स करके हमने यहां पर बना दिया सॉल्यूशन, और इस सॉल्यूशन को कहेंगे solution of non volatile solute, मतलब ऐसा सॉल्यूशन जिसके अंदर नॉन वोलेटाइल सोल्यूट को ऐड किया गया है। अब इस सॉल्यूशन के अंदर वोलेटाइल सॉल्वेंट है और नॉन वोलेटाइल सोल्यूट है। एक बार ध्यान से देखिएगा, जब ये लिक्विड प्योर स्टेट में था, यानी कि वोलेटाइल सॉल्वेंट प्योर स्टेट में था, उसके अंदर कुछ भी मिक्सचर नहीं था, तब ये लिक्विड मॉलिक्यूल बहुत ही आसानी से ज़्यादातर लिक्विड मॉलिक्यूल गैस स्टेट में कन्वर्ट हो रहे थे और यहाँ पर वेपर प्रेशर वन ए टी एम बना रहे थे। लेकिन ये जो सॉल्यूशन है, ये सॉल्यूशन के अंदर वोलेटाइल सॉल्वेंट और नॉन वोलेटाइल सोल्यूट है, यानी कि वोलेटाइल सॉल्वेंट के सरफेस पे नॉन वोलेटाइल सोल्यूट आ गया है, जिसके वजह से ये जो वोलेटाइल सॉल्वेंट है ये बहुत ही इजीली लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में ज़्यादातर मॉलिक्यूल कन्वर्ट नहीं होते और बहुत ही कम लिक्विड मॉलिक्यूल लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में जाते हैं, क्योंकि ऊपर नॉन वोलेटाइल सोल्यूट है और नॉन वोलेटाइल सोल्यूट की आदत ऐसी है कि वो एवापोरेट होता नहीं है और उसके नीचे जो भी लिक्विड मॉलिक्यूल है उन्हें वो दबा देता है।
इसके वजह से यहाँ पर बहुत कम लिक्विड मॉलिक्यूल लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में जाते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा ये जो वोलेटाइल सॉल्वेंट है इसका ये लिक्विड मॉलिक्यूल यहाँ से गैस स्टेट में चला गया, दूसरा वाला लिक्विड मॉलिक्यूल यहाँ से गैस स्टेट में गए। इस तरह यहाँ पर कुछ लिक्विड मॉलिक्यूल गैस स्टेट में जा रहे हैं। ऐसे आप देख लीजिए यहाँ पर कुछ छह लिक्विड मॉलिक्यूल गैस स्टेट में आ चुके। आप इससे कंपेयर करोगे तो यहाँ पर ये प्योर स्टेट में था तो यहाँ पर ज़्यादातर लिक्विड मॉलिक्यूल गैस स्टेट में चले गए थे, लेकिन यहाँ पर उतना लिक्विड मॉलिक्यूल लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में नहीं जा पाएंगे क्योंकि नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट के वजह से। तो यहाँ पर अभी देखिए एग्जाम्पल के तौर पर छह लिक्विड मॉलिक्यूल गैस में आ गए तो आपस में टकराएंगे और वेपर प्रेशर क्रिएट करेंगे। जो वेपर प्रेशर क्रिएट कर रहे हैं, मान लीजिए वो वेपर प्रेशर कितना zero point six A T M. अब मैं ये जो नंबर है ये एग्जाम्पल के तौर पे ले रहा हूं क्योंकि यहाँ पर दस लिक्विड मॉलिक्यूल गैस स्टेट में आए थे तो जो वेपर प्रेशर बन गया वो वन ए टी एम। यहाँ पर छह लिक्विड मॉलिक्यूल गैस स्टेट में आ गए तो यहाँ पर जो वेपर प्रेशर बनेगा zero point six A T M. आप ऑब्जर्व कीजिएगा जब लिक्विड यानी कि ये जो वोलेटाइल लिक्विड है ये प्योर स्टेट में था तब इसका vapour pressure one A T M था, लेकिन जब वो सॉल्यूशन के अंदर चला गया तब उसका vapour pressure zero point six A T M है। तो आप समझ सकते हो ये जो वोलेटाइल सॉल्वेंट है उसका वेपर प्रेशर कम हो रहा है। वेपर प्रेशर कम होने का मतलब ये है कि वो बहुत ही आसानी से लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में नहीं जा पा रहे, जबकि यहाँ पर वो आसानी से लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में जा पा रहे थे। Boiling Point, अब Boiling Point का डेफिनेशन देखिए, the temperature at which the vapour pressure of liquid becomes equal to the atmospheric pressure is called boiling point of liquid. इसका मतलब ये है लिक्विड का ऐसा टेम्परेचर जहां पर लिक्विड का वेपर प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो जाता है। जो टेम्परेचर लिक्विड को दिया गया है उस टेम्परेचर को उस लिक्विड का Boiling Point कहा जाता है। अब उसका मतलब क्या है मैं और आपको डिटेल में समझाता हूं। देखिए सबसे पहले आप यहां पर देखिए atmospheric pressure equal to one A T M. आपको पता और मुझे पता है कि जो एयर मीडियम है, जो एटमॉस्फेयर है, उसका एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना होता है, वन ए टी एम होता है। नेक्स्ट, इस पूरे डेटा को समझने के लिए आप एक चीज को कंसिडर करना पड़ेगा, वो ये है कि वहां पर देखिए consider hundred vapour molecule creates vapour pressure equal to one A T M. मतलब हम ऐसा कंसिडर करते कि हंड्रेड वेपर मॉलिक्यूल जब आपस में टकरा के कोलिजन करके जो वेपर प्रेशर क्रिएट करेंगे वो वन ए टी एम का वेपर प्रेशर होगा। ये हम कंसिडर करके पूरे टॉपिक को समझते।
देखिएगा यहाँ पर तीन कंटेनर आपको दिख रहा है। ये जो कंटेनर है, ये कंटेनर के अंदर वॉलेटाइल सॉल्वेंट है और इसके अंदर नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट है। अब ये वॉलेटाइल सॉल्वेंट और नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट, इन दोनों को मिक्स करके हम यहाँ पर सॉल्यूशन बनाएंगे जिसके अंदर वॉलेटाइल सॉल्वेंट होगा और नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट होगा। अब ये वॉलेटाइल सॉल्वेंट मतलब क्या कि ये ऐसा लिक्विड जो वॉलेटाइल लिक्विड है और ये नॉन वॉलेटाइल लिक्विड है। अब आपको पता है कि वोलेटाइल लिक्विड की आदत क्या होती है, क्योंकि वोलेटाइल लिक्विड मॉलिक्यूल के बीच में जो बॉन्ड होता है वो कमज़ोर होता है, टेम्परेचर मिलने पे वो बॉन्ड टूट जाता है और वोलेटाइल लिक्विड बहुत ही आसानी से लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में कन्वर्ट हो जाता है, मतलब Evaporation दिखाता है। ये बात हमको पता है। तो देखिए यहाँ पर हम समझते, ये जो आपको टेबल दिख रहा है, ये टेबल में तीन कॉलम यहाँ पर दिख रहा होगा। फर्स्ट कॉलम में लिखा गया टेम्परेचर, जो हम Boiling Point को समझने वाले हैं, और यहाँ पर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल एवापोरेटेड। हम इस लिक्विड को जब टेम्परेचर देंगे तो वो लिक्विड मॉलिक्यूल के बीच में बॉन्ड टूटेगा और वो लिक्विड मॉलिक्यूल लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में जाएंगे। उन लिक्विड मॉलिक्यूल को बोलेंगे एवापोरेटेड लिक्विड मॉलिक्यूल। तो इस कॉलम के अंदर वो नंबर ऑफ लिक्विड मॉलिक्यूल को शो करेंगे और इस कॉलम के अंदर जो भी लिक्विड मॉलिक्यूल यहाँ से निकल के गैस स्टेट में कन्वर्ट हो चुके हैं, अब जब वो गैस स्टेट में चले जाएंगे तो आपस में एक दूसरे से टकराएंगे, कंटेनर के वॉल से टकराएंगे और प्रेशर क्रिएट करेंगे। उसी को कहा जाता है वेपर प्रेशर। वो वेपर प्रेशर कितना होगा वो इस कॉलम के अंदर शो करेंगे। सिमिलर केस दोनों टेबल में हम वैसे ही देखने वाले, लेकिन इस टेबल के अंदर जो भी डेटा दिखाया गया है वो इस लिक्विड का डेटा इसके अंदर रहेगा और इस टेबल के अंदर जो भी डेटा दिखाया गया है वो सॉल्यूशन के बारे में यहां पर होगा। अब हम डिटेल में समझते। देखिए यहां पर जो लिक्विड है, सबसे पहला मैंने बीस डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर दिया। जब मैंने बीस डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर दिया तो ये जो लिक्विड मॉलिक्यूल है उनके बीच में बॉन्ड टूट गया और बीस लिक्विड मॉलिक्यूल लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में चले गए। सो एवापोरेटेड लिक्विड मॉलिक्यूल कितना रहेगा, बीस। अब जो लिक्विड मॉलिक्यूल गैस स्टेट में चले गए वो बीस मॉलिक्यूल आपस में एक दूसरे से टकराएंगे, कंटेनर के वॉल से टकराएंगे और प्रेशर क्रिएट करेंगे और उसी प्रेशर को कहा जाता है वेपर प्रेशर, और वो vapour pressure zero point two A T M का था। बाद में मैंने उसे और टेम्परेचर बढ़ाया, टेम्परेचर चालीस डिग्री सेल्सियस हो चुका है, तब यहाँ से चालीस, चालीस डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर मिला, तब यहाँ से चालीस लिक्विड मॉलिक्यूल गैस स्टेट में कन्वर्ट हो गए और आपस में वेपर प्रेशर क्रिएट किए। जो वेपर प्रेशर क्रिएट किए वो zero point four A T M है। फिर ऐसे ही टेम्परेचर और इंक्रीज किया, साठ डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर आया, तब साठ लिक्विड मॉलिक्यूल यहाँ से गैस स्टेट में चले गए और आपस में प्रेशर क्रिएट किए, वो vapour pressure zero point six A T M हो गया।
फिर ऐसे अस्सी डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर दिया, वहां से अस्सी लिक्विड मॉलिक्यूल गैसेस में कन्वर्ट हो गए और आपस में वेपर प्रेशर क्रिएट किए, वो ज़ीरो पॉइंट एट एटीएम। देखिएगा लास्ट में हमने सौ डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर दिया, वहां से सौ लिक्विड मॉलिक्यूल गैसेस में कन्वर्ट हो गए। गैसेस में कन्वर्ट होना मतलब वेपर में कन्वर्ट होना, और आपस में वेपर प्रेशर क्रिएट किए, वो वन एटीएम का वेपर प्रेशर आ रहा है। ध्यान से समझिएगा, डेफिनेशन क्या बोल रहा था कि एक ऐसा टेम्परेचर जहां पर लिक्विड का वेपर प्रेशर और एटमॉस्फेरिक प्रेशर सेम हो जाए, उसी टेम्परेचर को उस लिक्विड का Boiling Point कहा जाता है। ये आपका डेफिनेशन बता रहा है। अब देखिए, मैंने सौ डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर दिया इस लिक्विड को, तब सौ लिक्विड मॉलिक्यूल गैसेस स्टेट में कन्वर्ट हुए, आपस में प्रेशर बनाया और वो वेपर प्रेशर वन एटीएम का था। So vapor pressure of this liquid is one A T M. Vapor pressure of liquid this one A T M. और एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना है, वन एटीएम। सो ये वन एटीएम का वेपर प्रेशर क्रिएट करवाने के लिए हमने इस लिक्विड को कितना टेम्परेचर दिया था, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, और ये हंड्रेड डिग्री सेल्सियस इस लिक्विड का Boiling Point बन जाएगा। So boiling point is equal to hundred degree Celsius. और याद रखना, मैं आपको पहले बोला है, जिस लिक्विड का आप डेटा रिप्रेजेंट कर रहे हो, अगर वो लिक्विड प्योर लिक्विड है तो उसके ऊपर यहाँ पर जीरो से दिखाते। तो मैं अभी Boiling Point इस लिक्विड का बता रहा हूँ, लेकिन वो लिक्विड प्योर लिक्विड है, इसलिए टी के ऊपर ये जो जीरो जैसा स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है या फिर ओ जैसा दिख रहा है, उसे रिप्रेजेंट किया है। So boiling point of this pure liquid that is solvent is hundred degree Celsius. अब आप समझ चुके होंगे। अब देखिए, अब यहाँ सॉल्यूशन को देखिएगा। ये जो सॉल्यूशन यहाँ बनाया गया है, ये सॉल्यूशन के अंदर वोलेटाइल लिक्विड यानी कि सॉल्वेंट है और नॉन वोलेटाइल लिक्विड यानी कि सॉल्यूट है। अब इसके अंदर दोनों मिक्सचर है और अभी वोलेटाइल सॉल्वेंट के सरफेस पे नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट भी कवर करके रखा है, जिसके वजह से ये volatile liquid molecule liquid state से गैस स्टेट में आसानी से नहीं जा पाते, उन्हें जाने में दिक्कत होगा क्योंकि नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऊपर का सरफेस कवर्ड करके रखा है। और नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट की आदत क्या है, वो खुद लिक्विड से गैसेस में कन्वर्ट नहीं होगा और नीचे कोई अगर वोलेटाइल लिक्विड है तो उसे भी वो दबा देता है, जिसके वजह से आसानी से ये वोलेटाइल लिक्विड गैस स्टेट में कन्वर्ट नहीं होगा।
लेकिन हमें लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में कन्वर्ट करना है तो हमें बहुत ज़्यादा टेम्परेचर देना पड़ेगा, तब जाके वो लिक्विड मॉलिक्यूल के बीच में बॉन्ड टूटता है और बड़ी स्पीड से या नीचे के प्रेशर से वो लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में कन्वर्ट होगा। उसके लिए अभी हम क्या करेंगे, आप देखिएगा यहाँ पर एक कंटेनर के अंदर ऑब्जर्व कर सकते हो जो रेड रेड कलर से दिखाया गया है, मतलब रेड डॉट जो दिख रहा है वो नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट है और जो ब्लू कलर में लिक्विड दिख रहा है वो वोलेटाइल सॉल्वेंट है। दोनों मिक्सचर है। अब क्या उसकी डेटा है अभी यहाँ देखते हैं। फर्स्ट कॉलम में टेम्परेचर जो Boiling Point देखने वाले हैं, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल एवापोरेटेड, उतने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल जो लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में कन्वर्ट हो चुके हैं, और थर्ड कॉलम में जो लिक्विड मॉलिक्यूल गैस स्टेट में कन्वर्ट हो चुके हैं वो ऊपर जाने के बाद वेपर प्रेशर क्रिएट करेंगे, वो थर्ड कॉलम में दिखाएंगे। सबसे पहला हमने चालीस डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर दिया, तब हमने ऑब्जर्व किया वहां से सिर्फ बीस लिक्विड मॉलिक्यूल लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में कन्वर्ट हुए और वो बीस gases molecule vapour pressure create किए, वो vapour pressure zero point two A T M था। दोनों के अगर कंपैरिजन करने जाओगे तो ये प्योर लिक्विड था, जब मैंने बीस डिग्री सेल्सियस दिया तो बीस मॉलिक्यूल लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में गए थे। चालीस डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर दिया तब चालीस लिक्विड मॉलिक्यूल लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में गए थे और ज़ीरो पॉइंट फोर ए टी एम का वेपर प्रेशर क्रिएट कर रहे थे। बट यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर हमने चालीस डिग्री सेल्सियस दिया लेकिन सिर्फ बीस लिक्विड मॉलिक्यूल गैस स्टेट से लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में कन्वर्ट हो रहे हैं और आपस में जो वेपर प्रेशर क्रिएट किया वो zero point two A T M create किया। नेक्स्ट हमने साठ डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर राइज किया तो वहां से चालीस लिक्विड मॉलिक्यूल गैस स्टेट में गए, आपस में वेपर प्रेशर क्रिएट किए zero point four A T M. Next उसके बाद अस्सी डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर दिया, साठ लिक्विड मॉलिक्यूल गैस स्टेट में कन्वर्ट हो गए, आपस में वेपर प्रेशर क्रिएट किए zero point six A T M. उसके बाद सौ डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर दिया, उसमें अस्सी लिक्विड मॉलिक्यूल लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में गए, आपस में वेपर प्रेशर क्रिएट किए zero point eight A T M. अब देखिएगा जब एक सौ बीस डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर दिया तब सौ लिक्विड मॉलिक्यूल गैस स्टेट में कन्वर्ट हुए और मतलब वेपर में कन्वर्ट हुए और आपस में वेपर प्रेशर क्रिएट किए वो वन ए टी एम क्रिएट किए। और मैंने आपको पहले ही कंसिडर करने के लिए कहा था कि hundred vapour molecule create vapour pressure equal to one A T M करके, तो हंड्रेड यहां पर वेपर मॉलिक्यूल आ गए, वो वेपर प्रेशर कितना क्रिएट किए वन ए टी एम।
लेकिन उसके लिए जो टेम्परेचर देना पड़ा वो एक सौ बीस डिग्री सेल्सियस। आपका डेफिनेशन क्या बोल रहा था, जितना वन जब उसका लिक्विड का वेपर प्रेशर वन एटीएम होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर, तब जो भी टेम्परेचर दिया है उस लिक्विड का Boiling Point बनेगा। अब आप देखिएगा ये सॉल्यूशन का जो Boiling Point है वो कितना होने वाला है। अब ये सॉल्यूशन का यहाँ पर वेपर प्रेशर कितना आ रहा है, वन एटीएम, और एटमॉस्फेरिक वेपर प्रेशर कितना है, वन एटीएम, दोनों सेम हो गए। ये one A T M vapour pressure create करवाने के लिए यहां पर टेम्परेचर कितना दिया गया था, एक सौ बीस degree Celsius. For one A T M vapour pressure we have provided one twenty degree Celsius temperature. तो ये जो एक सौ बीस डिग्री सेल्सियस है वो इस सॉल्यूशन का Boiling Point बन जाएगा। This is the boiling point of this solution. याद रखना ये सॉल्यूशन के अंदर सॉल्वेंट का ही वेपर प्रेशर बन रहा है, कभी सॉल्यूशन के अंदर सोल्यूट और सॉल्वेंट मिक्स होने के बाद। तो अब इसका कितना टेम्परेचर कितना है, एक सौ बीस डिग्री सेल्सियस। अब थोड़ा डिटेल में समझेगा। आप देख सकते हो इसके अंदर नॉन वोलेटाइल सोल्यूट भी था और वोलेटाइल सॉल्वेंट भी था, लेकिन नॉन वोलेटाइल सोल्यूट का तो कोई मतलब ही नहीं है क्योंकि वो लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में जाने वाला है ही नहीं। तो नॉन वोलेटाइल सोल्यूट का कोई वेपर प्रेशर बनता ही नहीं है। बनता किसका है, सॉल्वेंट का। तो सॉल्वेंट का जब वो प्योर स्टेट में था तब उसका Boiling Point कितना था, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। इसी सॉल्वेंट का सॉल्यूशन में सॉल्यूशन बनने के बाद उसका Boiling Point कितना आ रहा है, एक सौ बीस डिग्री सेल्सियस। तो आप देख सकते हो सॉल्वेंट का Boiling Point बढ़ गया है। माना कि सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर कम हो गया है, लेकिन सॉल्वेंट का जो Boiling Point है वो इंक्रीज हो गया है। सॉल्वेंट जब प्योर स्टेट में था तब हंड्रेड डिग्री सेल्सियस का Boiling Point था, लेकिन जब वो सॉल्यूशन बना, मतलब सोल्यूट के साथ मिक्स हो गया, तब सॉल्वेंट का Boiling Point इंक्रीज हो गया है, एक सौ बीस डिग्री सेल्सियस हो गया है। तो कितना इंक्रीज हो गया है, that is elevation of boiling point of solvent in a solution. मतलब सॉल्वेंट का Boiling Point एलिवेशन हो गया है, इंक्रीज हो गया है सॉल्यूशन में जाने के बाद। कितना इंक्रीज हो गया है, increase in boiling point, that is T minus T naught. याद रखना इस बार जो सॉल्वेंट है सोल्यूट के साथ मिक्स हो गया है तो उसका Boiling Point दिखाते वक्त मैं टी के ऊपर कोई जीरो नहीं लिखूंगा, सिर्फ जब वो प्योर स्टेट में है तभी यहां पर जीरो से रिप्रेजेंट करते टी के ऊपर। तो अभी जो सॉल्वेंट का इंक्रीज इन टेम्परेचर है that is T minus T naught, that is delta T B.
देखिए, solution of non volatile solute मतलब ये वो सॉल्यूशन है जिसके अंदर वोलेटाइल सॉल्वेंट है और नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट है। अभी हमने इससे पहले देखा कि ये जो सॉल्यूशन के अंदर जो सॉल्वेंट था उसका Boiling Point इंक्रीज होते हुए देखा था, एंड हमने पढ़ा कि elevation of boiling point of solvent in a solution that is delta T B is equal to T minus T naught. ये टी क्या था? Boiling point of solvent in a solution, और टी not जो था वो boiling point of pure solvent था। और हमने इंक्रीज इन टेम्परेचर देखा था, यानी कि increasing boiling point of solvent in a solution देखा था। अभी हम समझते कि ये जो सॉल्यूशन है इसका मोलालिटी देखते। तो मोलालिटी ऑफ सॉल्यूशन फॉर्मूला क्या है? Molality is equal to number of moles of solute upon mass of solvent in K G. अब number of moles of solute को एन टू से रिप्रेजेंट किया है, मास ऑफ सॉल्वेंट को डब्ल्यू वन से इन केजी, तो इन केजी करके लिखा है। मोलालिटी को स्मॉल एम से बताएंगे। अब इस फॉर्मूला को थोड़ा डिस्क्रिप्शन मतलब पूरा एनालाइज करके देखेंगे। देखिए, जो भी ये सॉल्यूशन है, ये सॉल्यूशन के अंदर सोल्यूट है और सॉल्वेंट है। तो जो सोल्यूट है, सोल्यूट के मास को, मास ऑफ सोल्यूट को हम कंसिडर करेंगे डब्ल्यू टू। उसके बाद molar mass of molar mass of solute उसे हम मानते हैं एम टू, ठीक है। और जो मास ऑफ सॉल्वेंट है इसे हम कंसिडर करेंगे डब्ल्यू वन। अब देखिए, जो भी यहां पर सॉल्यूशन दिया है उसके अंदर सोल्यूट है और सॉल्वेंट है, तो हमें इस फॉर्मूला के लिए क्या चाहिए? Number of moles of solute चाहिए। So number of moles of solute, number of moles of solute उसे मैं कंसिडर कर रहा हूं N two. So number of moles of solute का फॉर्मूला क्या रहेगा? Mass of solute upon molar mass of solute, तो ये बन जाएगा number of moles of solute. अब अगर मान लीजिए जो भी ये सॉल्वेंट हमने लिया है वो सॉल्वेंट अगर ग्राम में दिया रहेगा तो केजी में कैसे कन्वर्ट करेंगे? सो देखिए, अगर मान लीजिए यहाँ पर डब्ल्यू वन इन ग्राम में, इन ग्राम में मतलब यहाँ पर बोला है डब्ल्यू वन ग्राम, तो डब्ल्यू वन को केजी में कन्वर्ट करना है तो कैसे करोगे? डब्ल्यू वन ग्राम को केजी में कन्वर्ट करना है तो ten to the power minus three K G. अब इसी को आप बोल सकते हो कि डब्ल्यू वन इन केजी कह सकते हो। मतलब जो भी सॉल्वेंट यहाँ दिया है वो सॉल्वेंट को अगर वो ग्राम में दिया है that is W one gram, gram को केजी में कन्वर्ट करना है तो ten to the power minus three K G, और डब्ल्यू वन के जगह पे डब्ल्यू वन वैसा ही रहेगा, that is mass of solvent है। अब इसको आप लिख सकते हो कि W one in K G, right. अब इस फॉर्मूला को मॉडिफाई करो, molality is equal to number of moles of solute, उसका फॉर्मूला क्या है यहाँ पर W two that is mass of solute upon molar mass of solute, W one in K G मतलब mass of solvent in K G, उसका क्या यहाँ पर W one into ten to the power minus three K G, ये आ गया। अब कुछ नहीं है मतलब नीचे वन रहेगा। अब आपको पता है ये जाके यहाँ मल्टीप्लाई होता है, ये जाके यहाँ मल्टीप्लाई होता है, तो ten to the power minus three यहाँ आएगा, फिर वो ऊपर जाएगा तो ten to the power three आ जाएगा। तो फाइनली आपको फॉर्मूला क्या बनेगा, यहाँ बनेगा molality is equal to W two upon M two. अब ये यहाँ आ जाएगा W one into ten to the power minus three K G. अब देखिए यहाँ पर अगर ये ये जो ten to the power minus three K G है उसको ऊपर शिफ्ट करेंगे तो फाइनली आपको क्या मिलेगा, W two upon W one into M two into ten to the power three यानी कि थाउजेंड, तो आप थाउजेंड लिख सकते हो। क्लियर हो गया, फॉर्मूला बन गया। अब मोलालिटी का देखो यूनिट क्या आएगा, number of moles of solute हमेशा किस में होते हैं, मोल में होता है, तो ये मोल हो जाएगा। और मास ऑफ सॉल्वेंट किस में, केजी में है, तो मोल पर केजी मोलालिटी का यूनिट आ जाएगा। ये है मोलालिटी का फॉर्मूला। फाइनली हम समझ गए कि जो मोलालिटी का फॉर्मूला है, मोलालिटी का फॉर्मूला आ रहा है कि W two upon W one into M two into यहाँ पर थाउजेंड, ये मोलालिटी का फॉर्मूला था, राइट। और मोलालिटी का ऐसा यूनिट क्या है, number of moles of solute, इसका यूनिट रहेगा मोल, और mass of solvent in K G तो ये रहेगा केजी, मोल पर केजी, ये मोलालिटी का ऐसा यूनिट है और मोलालिटी का फॉर्मूला ये बन गया। अभी जरा ध्यान से समझिए, सबसे पहला जब हमने स्टडी किए थे तो जब प्योर सॉल्वेंट था तो प्योर सॉल्वेंट का Boiling Point जो आ रहा था वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस आ रहा था। फिर वो सॉल्वेंट को सोल्यूट के साथ मिक्स कर दिया तो तभी सॉल्वेंट का Boiling Point को हमने ऑब्जर्व किया, तब उसका आ रहा था एक सौ बीस डिग्री सेल्सियस, यानी कि सॉल्वेंट का Boiling Point सॉल्यूशन में ज़्यादा है और प्योर स्टेट में कम था। तो elevation of boiling point of solvent in a solution delta T B is equal to T minus T naught. अब delta T B is equal to ये जो टी है उधर कितना लिखोगे एक सौ बीस डिग्री सेल्सियस या hundred degree Celsius. Finally you will get increase in temperature of solvent in a solution is twenty degree Celsius. आप ये समझ गए कि सॉल्वेंट का boiling point non volatile solute के साथ मिक्स करने के बाद इंक्रीज हो गया है ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस, और वही फॉर्मूला हमने यहां पर रिप्रेजेंट किया है। अब जरा ध्यान से समझिएगा, अगर नॉन वोलेटाइल सोल्यूट को आप ये वोलेटाइल सॉल्वेंट में ज्यादा डाल दिए होते तो आपको और ज्यादा टेम्परेचर देना पड़ता उसकी वेपर प्रेशर को एटमॉस्फेरिक वेपर प्रेशर से इक्वल करने के लिए।
यानी कि वोलेटाइल सॉल्वेंट को लिक्विड स्टेट से गैस स्टेट में कन्वर्ट करने के लिए आपको और भी ज़्यादा टेम्परेचर देना पड़ता अगर वो सॉल्वेंट के अंदर सोल्यूट ज़्यादा होता तो। यानी कि सॉल्वेंट में number of moles of solute ज़्यादा रहेगा तो उसकी एलिवेशन ऑफ Boiling Point और ज़्यादा आएगा, सॉल्वेंट का Boiling Point और ज़्यादा बढ़ेगा, तो number of moles of solute solvent में मैक्सिमम रहेगा तो एलिवेशन ऑफ Boiling Point भी मैक्सिमम आएगा। इनडायरेक्टली क्या पता चल रहा है, मोलालिटी ज्यादा रहेगा तो elevation of boiling point of solvent in a solution भी ज्यादा रहेगा। सो प्रैक्टिकली प्रैक्टिकली या एक्सपेरिमेंटली हम बोल सकते हैं कि elevation of boiling point of solvent in a solution is directly proportional to the molality. अब देखिए ये delta T B is equal to proportionality symbol निकाल के कांस्टेंट पुट करना होता है, तो कांस्टेंट यहां पर हमने के बी पुट कर दिया एंड this is molality. ये जो के बी है ये कांस्टेंट को कहते हैं molal elevation of boiling point constant, या फिर इसी को दूसरा नाम से भी बोलते हैं इब्यूलियोस्कोपिक कांस्टेंट कहते हैं, इब्यूलियोस्कोपिक कांस्टेंट कहा जाता है। क्लियर हो गया। अब अगर यहाँ पर देख, मतलब इसका इस नाम है, यहाँ पर कांस्टेंट का नाम है molal elevation of boiling point constant, या उसी को कहते हैं इब्यूलियोस्कोपिक कांस्टेंट कहा जाता है। अब देखो यहाँ पर अगर ये केबी का फॉर्मूला बनाने जाऊं तो ये नीचे आ जाएगा delta T B upon M आ जाएगा। अगर हम इसका यूनिट निकालने जाए, डेल्टा टी बी मतलब क्या, इंक्रीज इन टेम्परेचर, मतलब इंक्रीज इन Boiling Point, तो वो अगर हम केल्विन में ले लेंगे समझो, और ये मोलालिटी है, मोलालिटी का यूनिट क्या है, मोल पर केजी है, सो मोल पर केजी ये ऊपर जाएगा तो फाइनली केल्विन केजी पर मोल ये उसका यूनिट हो जाएगा। कभी कभार ये अगर यहाँ पर केल्विन में नहीं रहा, डिग्री सेल्सियस में रहा, तो degree Celsius KG पर मोल ये इब्यूलियोस्कोपिक कांस्टेंट का ऐसा यूनिट हो जाएगा। अब ये बन गया यहाँ पर आपका फॉर्मूला। आप ज़रा इसको और एक्सपेंड करेंगे तो आप क्या बना सकते हो यहाँ पर, delta T B is equal to, ये जो के बी है मैंने यहीं लिख दिया ऐसे, और ये जो मोलालिटी है, मोलालिटी का फॉर्मूला आप यहाँ देख सकते हो। यहाँ पर लिखोगे W two into thousand upon W one into M two. समझा यहाँ पर ये हो गया elevation of boiling point of solvent in a solution, उसका फॉर्मूला। ध्यान रखिएगा, अगर ये जो डब्ल्यू वन है यानी कि मास ऑफ सॉल्वेंट है, वो अगर ग्राम में दिया रहेगा तभी ये वाला फॉर्मूला आएगा। अगर mass of solvent directly K G में दिया रहेगा तो आपको यहाँ पर थाउजेंड लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्टली ये थाउजेंड निकाल दोगे और फिर आप सॉल्यूशन निकालोगे। समझ में आ गए यहाँ पर ये है elevation of boiling point of solvent in a solution का फॉर्मूला। देखिए अभी हम समझते vapour pressure temperature curves of pure solvent and solution, यानी कि प्योर सॉल्वेंट एंड सॉल्यूशन के बीच में वेपर प्रेशर टेम्परेचर का कर्व, इस ग्राफ को हम समझते हैं। उसे समझने के लिए पहले ये डायग्राम देखिएगा और इसे समझिएगा। आपको पता है कि यहाँ पर ये वोलेटाइल सॉल्वेंट है, that is pure solvent है, और ये नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट है, और ये सॉल्यूशन है जिसके अंदर वोलेटाइल सॉल्वेंट और नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट दोनों मिक्स करके बनाया गया है। और हम जानते हैं कि ये जो प्योर सॉल्वेंट है उसका Boiling Point जो आ रहा था वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस आ रहा था, तो T naught is equal to hundred degree Celsius. लेकिन जो सॉल्यूशन बन गया है, सॉल्यूशन में ये जो सॉल्वेंट है उसका Boiling Point आ रहा था T is equal to one twenty degree Celsius, क्योंकि जिस डेटा को हम एनालाइज करके समझे थे उसके अकॉर्डिंग हमने यही समझे थे, राइट। अब इसी के बेस पे इस ग्राफ को इजीली समझने की कोशिश करते। देखिए यहां पर ये जो वाई एक्सिस आपको दिख रहा है, यहां पर वेपर प्रेशर रहेगा और एक्स एक्सिस पे टेम्परेचर रहेगा। और याद रखना one A T M is equal to seven sixty M M H G, यानी कि seven sixty millimetre of mercury होता है। तो ये दोनों एक दूसरे को इक्वल होता है। और हमने Boiling Point का मतलब क्या जान चुके थे? Boiling Point मतलब एक ऐसा टेम्परेचर जहां पर उस सब्सटेंस का vapour pressure one A T M होना चाहिए, यानी कि one A T M vapour pressure बनाने के लिए जो भी टेम्परेचर देते हैं उसी को हमने क्या समझे, Boiling Point समझे। अब इस ग्राफ को अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो देखो ये जो टी not है that is boiling point of pure solvent. हमने जिस डेटा को समझे थे उस डेटा में vapour pressure of pure solvent कितना लिया, vapour pressure of pure solvent कितना वन ए टी एम होता है। तो उसके लिए जो Boiling Point हमने देखा वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, तो यहां पर हम देख लेते हैं हंड्रेड डिग्री सेल्सियस इसे मानते हैं। और जो सॉल्यूशन का Boiling Point हमने देखा वो कितना था यहां पर वन ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस। क्लियर है? Seven sixty M M H G इसका मतलब क्या होगा, वन ए टी एम होगा, क्योंकि वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर ही होता है seven sixty millimetre of mercury करके। अब ग्राफ को समझते, देखिए, हम अगर प्योर सॉल्वेंट की बात कर रहे हैं, प्योर सॉल्वेंट का जब हंड्रेड डिग्री सेल्सियस हो रहा था तो वो तो Boiling Point है, तो उस वक्त जो वेपर प्रेशर है वो कितना होना चाहिए, वन एटीएम होना चाहिए। तो इसका मतलब ये जो ग्राफ है ये इस तरह जाएगा and this is for solvent के लिए होगा ये। धीरे धीरे क्या हो रहा था, वो टेम्परेचर हम बढ़ा रहे थे बढ़ा रहे थे। देखो अब स्टार्टिंग में यहाँ पर टेम्परेचर इधर तक है तो वेपर प्रेशर यहाँ तक है, फिर टेम्परेचर आगे बढ़ गया तो वेपर प्रेशर और आगे बढ़ गया, फिर टेम्परेचर और टेम्परेचर और आगे बढ़ गया तो वेपर प्रेशर थोड़ा और ऊपर बढ़ गया। फाइनली जब टेम्परेचर यहाँ हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पहुंचा तब वेपर प्रेशर कितना आ रहा था, वन एटीएम आ रहा था। तो ये हो गया सॉल्वेंट के लिए। दूसरा देखिए यहाँ पर सॉल्यूशन की बात करते, सॉल्यूशन का Boiling Point कितना आ रहा है, वन ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस। जब वन ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस तक पहुंचा तो वेपर प्रेशर कितना वन एटीएम हुआ। तो इसका ग्राफ कैसा आएगा, ये कुछ ऐसा आएगा इस तरह, and this is for solution. समझ गए, टेम्परेचर बढ़ रहा है तो उसकी वेपर प्रेशर भी क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। एक टाइम आया जब उसका वेपर प्रेशर वन एटीएम हो गया, तब हमारा टेम्परेचर कितना था, वन ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस। तो वो सॉल्यूशन का Boiling Point कितना हो गया, वन ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस। जिस डेटा को हमने समझे थे उसी डेटा के बेस पे ये ग्राफ समझना बहुत ही आसान हो गया, क्लियर हो गया। So this this curve for solvent and this curve for solution. अभी हम एक क्वेश्चन को सॉल्व करते, zero point one five molal solution of a substance boils at three seventy three point two three kelvin, calculate molal elevation constant of water given boiling point of water is equal to three seventy three point one five kelvin. अब इस क्वेश्चन को डिटेल में समझ के सॉल्व करते, देखिए क्या बोला है कि मान लीजिए एक कंटेनर लिया मैंने और इस कंटेनर के अंदर जो सॉल्वेंट है वो सॉल्वेंट है water. So water is the solvent. अब इसके अंदर कुछ सब्सटेंस को डाल के रखा है। अब जो भी सब्सटेंस को इसके अंदर डाल के रखे होंगे वो नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट होगा, तभी तो ये सॉल्यूशन बन गया, सॉल्यूशन ऑफ नॉन वोलेटाइल। अब इसकी जो मोलालिटी है, मोलालिटी कितना दिया है, ज़ीरो पॉइंट वन फाइव दिया हुआ है। और जो सॉल्वेंट है, सॉल्वेंट का Boiling Point, अब सॉल्वेंट क्या है, वाटर है, तो वाटर का boiling point T naught is equal to three seventy three point one five kelvin दिया हुआ है। और जो सॉल्यूशन है यानी कि सॉल्वेंट का Boiling Point सॉल्यूशन के अंदर यानी कि T is equal to कितना दिया है, three seventy three point two three kelvin दिया है। और आपको पूछ ये रहा है कि मोलाल एलिवेशन कांस्टेंट पूछ रहा है, इसका मतलब के बी पूछ रहा है। इसी का इसी का दूसरा नाम क्या था, इबिलियोस्कोपिक कांस्टेंट कह रहा था। अब आपको ये निकालना है। सबसे पहला आपको फॉर्मूला पता है कि delta T B is equal to K B into M.
लेकिन देखो डेल्टा टी बी निकालना है, so delta T B is equal to क्या पढ़े थे यहाँ पर, T minus T naught. अगर आप डेल्टा टी बी निकालोगे तो टी कितना है three seventy three point two three minus three seventy three point one five, ये दोनों पुट कर दिया। अगर आप यहाँ से सॉर्ट आउट करते हो तो zero point zero eight kelvin मिल रहा है। Finally you got elevation of boiling point of solvent in a solution zero point zero eight kelvin मिल गया। अभी हम सॉल्व कर सकते, हमें निकालना क्या है, हमें K B निकालना है। सो, देखो फॉर्मूला से क्या बनेगा, K B is equal to delta T B और ये m नीचे आएगा तो ये नीचे आ गया। Finally K B is equal to ये जो डेल्टा टी बी है वो कितना आ रहा है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट केल्विन आ रहा है। अब केल्विन बाद में लिखेंगे, यूनिट सॉल्व करेंगे डायरेक्ट। नेक्स्ट ये जो मोलालिटी वो कितना है, ज़ीरो पॉइंट वन फाइव आ रहा है। अब देखो पॉइंट पॉइंट कट गए तो फाइनली आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर मिलेगा, यानी कि फाइनली मिलेगा एट अपॉन फिफ्टीन मिल रहा है। इसको अगर आप सॉर्ट आउट करोगे तो यहाँ पर point fifteen five fifteen five ज़ा सेवेंटी फाइव, फिर फाइव जीरो, फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, फिर five zero, fifteen three ज़ा फोर्टी फाइव। अब यूनिट क्या आएगा, देखो डेल्टा टी बी का यूनिट क्या होता है, केल्विन, और ये मोलालिटी का यूनिट क्या होता है, मोल पर केजी। इसको ऊपर भेजोगे तो finally you will get K B is equal to zero point five three kelvin K G per mole. ये है के बी का आंसर। समझ में आ गया।